Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Haunting Network. तो आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं the dictator movie को, जो कि दो हज़ार बारह में रिलीज हुई थी और इसे I am D B पर छह पॉइंट चार आउट ऑफ दस की रेटिंग दी गई है। ये एक कॉमेडी या कहा जाए डार्क कॉमेडी फिल्म है। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो मूवी की शुरुआत होती है और हमें दिखाया जाता है वादिया नाम का एक देश। यहाँ पर एक लड़का पैदा होता है जिसके अभी से चेहरे पर और उस जगह पर भी बाल थे। उसके पैदा होने के बाद ही उसकी माँ को मार दिया जाता है। उस लड़के का नाम अलादीन था और फिर उसके फादर को भी मार दिया जाता है। इतनी कम उम्र में उसके माँ बाप को मार दिया गया था, जिसकी वजह से अब वो सब कम उम्र में ही राजा बन जाता है। फिर बताया जाता है कुछ साल बाद अलादीन, जो कि अब बड़ा हो चुका था और वो काफी ज्यादा पागल इंसान था, उसने एक बार अपने देश में ओलंपिक भी रखी थी जिसमें वो खुद भी पार्टिसिपेट करता है। दौड़ते हुए जो भी उसके आगे निकलने की कोशिश करता वो उसे गोली मार देता था। ऐसा करते हुए वो सारे खेल जीतता जाता था। वो इस ओलंपिक में चौदह गोल्ड मेडल जीता था। उसके मन में जो भी आता था वो वो करता था। और एक दिन जब बताया जाता है कि वो अपने महल से बाहर आता है, वो अपनी जनता को बताता है कि एक दिन सारे लोग, सारे देश हमारे आगे झुकेंगे क्योंकि हम परमाणु बम बना रहे हैं और हम वो किसके ऊपर भी नहीं फेंकेंगे, लेकिन हम उस शांति बहल करेंगे। और पागलों की तरह हंसने लगता है। तभी वो न्यूक्लियर सेंटर में जाता है। वो वहाँ पर तामिर से मिलता है जो कि उसका चाचा था। वो अन, उसे अंदर लेकर जाते हैं। अंदर जाकर वो जैसे ही देखता है उसका मिसाइल इतना छोटा था, उसे देख वो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। तभी वो अपने साइंटिस्ट नडाल को वहाँ पर बुलाने की कहता है, लेकिन दूसरे साइंटिस्ट उसे बोलते हैं कि आप जब यहाँ पर पिछली बार आए थे तब नडाल को आपने मार दिया था। उसे ये बिल्कुल भी याद नहीं था क्योंकि वो दो साल पहले वो जब यहाँ पर आया था तब उसने नडाल को कत्ल करवा लिया था। अनजाने में उसे वो चीज याद तक नहीं थी। तभी वो साइंटिस्ट उससे बोलता है कि शायद आप नडाल के बारे में भूल गए होंगे। तभी वो जोरों से पागलों की तरह हंसने लगता है और कहता है कि मैं कोई भी बात नहीं भूलता हूँ, और उस साइंटिस्ट को भी मरवा देता है। वो अपने महल में वापस आता है और वहाँ पर बताया जाता है कि उसकी पर्सनल सिक्योरिटी में सिर्फ लड़कियाँ थी। वो इसलिए ऐसा करता है क्योंकि जब भी उसका मन हो, उसका दिल हो, वो इनके साथ इंटीमेट हो सके। और तभी जब अलादीन महल से बाहर गुजर रहा था तभी एक आदमी उसके ऊपर अटैक कर देता है और तभी वो अलादीन को शूट कर देता है और तभी अलादीन की उसी पल मौत हो जाती है। फिर बताया जाता है कि ये अलादीन नहीं था, उसका डुप्लीकेट था, क्योंकि वो ऐसे कई सारे डुप्लीकेट्स रखता है। वो अपने डुप्लीकेट को कहता है कि उठो, लेकिन वो आदमी नहीं उठता क्योंकि वो मरा हुआ था। तभी वो उसके चाचा को बोलता है कि इसे भी मरवा दो। उसके जाने के बाद उसके चाचा किसी को कॉल करते हैं और बताते हैं कि अलादीन इस बार भी बच गया, हमें उसकी तरह दिखने वाला कोई डुप्लीकेट इंसान ढूंढना होगा।
ताकि वो हमारे काम कर सके और हमारे इशारों पर नाचे। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि अलादीन को मरवाने वाले और कोई नहीं बल्कि उसके चाचा ही थे, क्योंकि उन्हें गद्दी चाहिए थी जिसके ऊपर वो बैठा था राजा बनकर। तभी वो उसके हमशक्ल को ढूंढने का शुरू करते हैं। तभी उन्हें एक आदमी मिलता है जो कि बिल्कुल हूबहू अलादीन की तरह ही दिखाई देता था, लेकिन वो आदमी भी अलादीन की तरह ही बेवकूफ था। और फिर अलादीन को बताया जाता है जो कि एक हॉलीवुड एक्ट्रेस के साथ इंटीमेट हो रहा था। उसके साथ वो एक फोटो क्लिक करता है और दीवार पर चिपका देता है। तभी हम देखते हैं कि दीवार पर उसके साथ और भी कई सारी ऐसी तस्वीरें लगी हुई थी जो कि ऐसे ही कई सारी फेमस लोगों की थी जिनके साथ अलादीन इंटीमेट हो चुका था अब तक। तभी बताया जाता है कि अलादीन वीडियो गेम खेल रहा था। तभी उसके चाचा उसके पास आते हैं और उसे बोलते हैं कि तुम्हें अमेरिका जाकर वहाँ पर सफाई देनी होगी परमाणु बम के बारे में, और तुम्हें वो, वो भी बताना होगा कि तुम आखिर ऐसा क्यों कर रहे हो, और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो वो लोग यहाँ फौज भेज देंगे और यहाँ पर कब्जा कर लेंगे। ये सुनकर अलादीन वहाँ पर जाने का डिसाइड। तभी वो अमेरिका आ जाता है और वहाँ से गुजर रहा था। तभी उसके वहाँ के लोग, अमेरिका के लोग उसके ऊपर यानी उसके खिलाफ नारे लगाते हैं, क्योंकि लोग चाहते थे कि वादिया देश भी अब लोकशाही का देश बन जाए, अलादीन जैसा पागल राजा वहाँ पर ना हो। फिर अलादीन अपने सिक्योरिटी हेड से मिलता है जिसका नाम क्लेटन था, जो कि अलादीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। उसी रात अलादीन जब अपने कमरे में सो रहा था तभी क्लेटन वहाँ पर आता है और उसे किडनैप कर लेता है। वो उसे अपने टॉर्चर रूम में लेकर चले गया था और वहाँ पर वहाँ पड़े हथियार उसे दिखाता है। इन्हीं हथियारों से वो उसे टॉर्चर भी करने वाला था ताकि अलादीन उससे डरे, लेकिन अलादीन तो उसका मजाक उड़ाने लगता है, जिस वजह से वो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है, जिस वजह से गुस्से में आकर वो उसकी दाढ़ी काट देता है और उसकी दाढ़ी पर आग लगा देता है। लेकिन दाढ़ी में इतनी आग लग जाती है कि उसकी आग से चपेट में वो भी जलकर मर जाता है और अलादीन वहां से आजाद हो जाता है। लेकिन अलादीन की दाढ़ी पूरी तरह से अब कट चुकी थी, इसीलिए वो बिल्कुल अलग दिखाई दे रहा था, जिस वजह से कोई भी उसे पहचान नहीं पा रहा था। और फिर उसी जगह पर अगले दिन अलादीन वहां पर जाता है जहाँ पर उसे स्पीच देनी थी, लेकिन वो देखता है कि तामिर के साथ उसका एक हमशक्ल भी वहां पर आया था और वो स्पीच दे भी रहा था। ये सब देखकर उसको समझ में आ जाता है कि ये, ये जो कुछ भी हुआ ये सब मेरे चाचा तामिर की वजह से हुआ है। तभी अलादीन को काफी ज्यादा गुस्सा आता है। वो रेलिंग तोड़कर वहां से जाने अंदर जाने की कोशिश करता है, लेकिन वहां की सिक्योरिटी उसे पकड़ लेती है, वो उसे अंदर नहीं जाने देते। तभी वहां पर सब हड़कंप मच जाती है। तभी जोई नाम की एक लड़की आती है और वो अलादीन को अपनी स्कूटी पर बिठाकर वहां से ले जाती है। अलादीन को पहले ऐसा लगता है कि ये कोई लड़की नहीं लड़का है, लेकिन बाद में उसे पता चलता है। फिर वो उसे एक दुकान में लेकर जाती है जहाँ पर वो काम करती थी। उसे वो पूछती है कि तुम मेरे साथ इस दुकान पर मेरे साथ काम करना चाहोगे, लेकिन अलादीन उसे मना कर देता है ये कहते हुए कि मैं तुम जैसे बेवकूफ लोगों के साथ काम नहीं करता, और वहाँ से चला जाता है। वो ऐसे ही सड़कों पर घूम रहा था। सड़कों पर घूमते हुए उसे नदाल दिखता है जिसे उसने कई साल पहले मरवा दिया था। वो उसे देखकर काफी ज्यादा हैरान था। वो उसका पीछा करने लगता है। पीछा करते हुए वो एक बार तक पहुंच जाते हैं। यहाँ पर सिर्फ वही लोग आते थे जो अलादीन से नफरत करते थे। वहाँ पर काम करने वाला एक इंसान, एक आदमी अलादीन को पहचान लेता है और वो बताता है कि ये आदमी और कोई नहीं बल्कि अलादीन है। यहाँ पर जितने भी लोग मौजूद थे सभी को अलादीन ने मरवा दिया था, जिस वजह से अलादीन से वो लोग काफी ज्यादा गुस्सा थे। उनमें से कोई भी नहीं मरा था क्योंकि वो भागकर अमेरिका आ गए थे। तभी वो सारे लोग उसे पकड़ लेते हैं और उसे मारने वाले थे कि तभी वहाँ पर नदाल आ जाता है। तभी वो सभी को बताता है कि ये अलादीन नहीं मेरा कजिन है। वो भी उसे पहचान चुका था, लेकिन वो उसे बचा लेता है। वो उसे पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तभी वो उसे बताता है कि मेरे चाचा तामिर ने मुझे धोखा दिया है और साथ ही तामिर पूरे वादिया पर कब्जा करना चाहता है और कहता है कि तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी। तभी नदाल उसकी मदद करने के लिए राजी हो जाता है, लेकिन वो एक शर्त रखता है कि मेरी नौकरी मुझे वापस चाहिए। तो अलादीन भी उस शर्त पर राजी हो जाता है। फिर वो दोनों अगले दिन उस होटल के पास जाते हैं जहाँ पर अलादीन का हमशक्ल रह रहा था। तभी वहाँ पर उसे जोई भी दिखती है। उसे देखकर अलादीन छुपने लगता है। नदाल उसे पूछता है कि तुम उस लड़की से आखिर डर क्यों रहे हो। तभी वो उसे बताता है कि मुझे वो लड़की बिल्कुल भी पसंद नहीं। तभी वो नदाल उसे बोलता है कि अगर तुम उस लड़की को पहचानते हो तो हम इस होटल में बड़े ही आसानी से घुस सकते हैं। जिसके बाद अलादीन जोई के पास वापस जाता है और उसकी शॉप में काम करने लगता है, लेकिन वो यहाँ पर काफी बुरी तरह से काम करता है। तभी उसे नदाल का कॉल आता है। वो नदाल उसे बताता है कि मैंने सारा प्लान तैयार कर लिया है, कैंटीन के बहाने हम अंदर जाएंगे, जिसके बाद हम नकली अलादीन को हटाकर तुम्हें वहाँ भेज देंगे। वक्त गुजरते ही धीरे धीरे अलादीन को जोई से प्यार होने लगता है और इस शॉप में भी काफी ज्यादा दिलचस्पी आ जाती है। तब वो शॉप में अच्छे से काम करने लगता है और जोई की काफी हेल्प करता है, जिस वजह से इस शॉप में सेल्स काफी ज्यादा बढ़ जाती है। और अचानक से एक दिन एक औरत को शॉप में दर्द होने लगता है, वो गिर जाती है क्योंकि वो प्रेग्नेंट थी और इतना वक्त उनके पास नहीं था कि वो उसे हॉस्पिटल पहुंचा सके। अलादीन को कुछ भी पता नहीं था, लेकिन फिर भी वो उस औरत की डिलीवरी करता है और वो भी सक्सेसफुल। जोई उसके साथ काफी ज्यादा खुश थी। वो दोनों एक दूसरे के साथ काफी ज्यादा खुश थे। जोई उसे बताती है कि मैं सारी जिंदगी तुम्हारे साथ गुजारना चाहती हूँ। तभी वो जोई को बताता है कि मैं इससे पहले तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। वो उसे अपनी सारी सच्चाई बता देता है कि वो असल में कौन है। सब जानकर वो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है और काफी ज्यादा डर जाती है उससे। वो उसे वहां से भगा देती है। तब वो एक दिन रास्ते से गुजर रहा था। तभी रास्ते में बड़े से टीवी पर वो देखता है कि उसके देश के बारे में कुछ न्यूज चल रही है। वहाँ के लोग अलादीन के वहाँ से जाने के बाद काफी ज्यादा खुश थे। वहाँ के लोग अलादीन जैसा राजा अब नहीं चाहते क्योंकि वो एक तानाशाह था और वो भी एक नंबर का बेवकूफ। वो ये देखकर काफी ज्यादा दुखी हो जाता है और ये सोचता है कि उसे इस दुनिया में कोई भी पसंद नहीं करता। जिसके बाद वो जान देने के लिए पुल से कूदने वाला था, लेकिन तभी वहाँ पर नदाल आ जाता है और वो उसे समझाता है और वो उसकी बात मान जाता है। वहाँ से सुसाइड वो नहीं करता। तभी वो नदाल के साथ मिलकर होटल के अंदर जाता है, जो कि एक बहुत ही कॉमेडी और फनी सीन था, बहुत ही बेस्ट सीन था। वो उसके हमशक्ल को वहाँ से भगा देता है, उसकी जगह वो ले लेता है। वो उस जगह पर जाता है जहाँ पर वादिया का नया संविधान पढ़ा जा रहा था, लेकिन वो उसे फाड़ देता है। उसमें ये लिखा था कि अब वादिया एक लोकशाही देश हो जाएगा, लेकिन वो ये बदलने वाला था कि वादिया में फिर से उसी तरह राज चलेगा जैसे कि पहले उसका राज चलता था। लेकिन वो जोई को देख लेता है और वो अपनी स्पीच बदल देता है।
जोई को देख वो अनाउंस करता है कि वादिया में अब लोकशाही चलेंगी, राजशाही नहीं, वहाँ पर अब किसी का तानाशाही नहीं होंगी। ये सुन सारे लोग काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं, लेकिन अचानक तामिर गन लेकर उसके ऊपर चढ़ने लगता है। वो अलादीन को शूट कर देता है। वो गोली उसे लगने वाली थी कि उसका हमशक्ल बीच में कूद जाता है और वो गोली उसके हमशक्ल को लग जाती है। जिसके बाद अलादीन जोई को अपने देश वादिया ले जाता है। वहाँ पर दोनों भी शादी कर लेते हैं। शादी के वक्त वो उसे बताती है कि वो एक ज्यूस है, जिसके वजह से वो अंदर ही अंदर काफी ज्यादा गुस्सा हो रहा था। जिसके बाद वो जोई को भी मरवाने के लिए बोल देता है। इसी के साथ इस मूवी एक्सप्लेनेशन वीडियो का यहीं पर ही एंड होता है। तो अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर दबाइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको और भी ऐसे किस टॉपिक पर वीडियोस चाहिए। मिलते हैं ऐसे ही ऑसम टॉपिक के साथ अगली वीडियो में। Till then bye.